Hello everyone and welcome back to Bhavika's motherhood journal. आज इस Video में हम बात करेंगे कि बच्चे झूठ क्यों बोलते हैं। धीरे धीरे जैसे हमारे बच्चे ग्रो होते जाते हैं, उनको ग्रो होता देखने में भी हमें बहुत मज़ा आता है। फिर बच्चे हमारे कुछ आदतें ऐसी सीख लेते हैं जिससे हमें बुरा लगता है, जैसे कि झूठ बोलना। फिर हम हमारी parenting के ऊपर ब्लेम करना स्टार्ट कर देते हैं। हम सोचते हैं कि हम तो ऐसा नहीं करते हैं, ये किसके ऊपर गया, ये किसने सीख लिया। तो बच्चे झूठ क्यों बोलते हैं, उसके पीछे रीज़न क्या होते हैं? तो उसमें सबसे पहला रीज़न होता है पनिशमेंट से बचने के लिए अक्सर बच्चे झूठ बोलते हैं। जैसे कि बच्चे को अगर पता है कि मैंने अगर सच बोला तो मम्मा मुझे पनिश करेगी, मम्मा मेरे ऊपर चीखेगी, चिल्लाएगी, तो वो कभी सच बोलने की हिम्मत नहीं करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल घर की कोई महँगी चीज़ उससे टूट गई और अगर उसने सच बोलने की हिम्मत करी और फिर अगर आप उसको पनिश करते हो तो वो दोबारा से कभी भी आपको सच बोलने की हिम्मत नहीं करेगा। और अगर वो झूठ भी बोलता है तो आपको कैसे डील करना है, फिर भी आपको उसको डांटना नहीं है। फिर आप क्या करेंगे कि आप उनको बोलेंगे कि बेटा देखो ये आपसे ही हुआ है, मुझे पता है, आप अगर सच बताते हो तो मैं आपको डांटूंगी नहीं, आपको पनिश नहीं करूंगी। देखो ये आपसे ही हुआ है, जैसे घर में कोई और है ही नहीं, मैंने नहीं किया, आपके फादर ने नहीं किया, आपसे ही ये हुआ है, तो प्लीज़ आप हमें सच बता दीजिए। तो ज़रूर से वो सच बताने की हिम्मत करेगा और अगर वो सच बोलता है तो आपको हमेशा उसको अप्रिशिएट करना है। कितनी भी बड़ी गलती बच्चे से क्यों ना हो गई हो, सच बोलने के बाद आपको बच्चे को पनिश नहीं करना है। दूसरा क्या रीज़न होता है बच्चे के झूठ बोलने के पीछे? दूसरा रीज़न होता है आपकी ना से बचने के लिए अक्सर बच्चे झूठ बोलते हैं। जैसे अगर आप हमेशा ना बोलते हो, जैसे बच्चे ने अगर पूछा मम्मा मैं टीवी देखूं, आप कहेंगे नहीं। मम्मा मैं बाहर खेलने के लिए जाऊं, तो आप कहेंगे नहीं। तो आपकी ना से बचने के लिए वो चीज़ों को मैनिपुलेट करके झूठ बोलना सीखता है। तो अगर आपको ना कहना है तो आप कैसे ना कहेंगे? जैसे अगर आपको बोलना है कि आपको टीवी नहीं देखना है तो आप ऑप्शन उसको ज़रूर से दें। जैसे कि बेटा आप टीवी मत देखो, आप बाहर खेलने के लिए जाओ, या फिर आप बाहर खेलने मत जाओ, आप घर के अंदर इन टॉयज के साथ खेलो। तो अगर आप हमेशा ना नहीं कहते हो तो वो झूठ नहीं बोलेगा। और अक्सर क्या होता है कि बच्चा क्या करेगा कि अगर उसका होमवर्क नहीं हुआ है और उसको बाहर खेलने के लिए जाना है तो वो क्या कहेगा कि मम्मा मेरा होमवर्क हो चुका है, मैं बाहर खेलने के लिए जा रहा हूँ। तो ऐसा भी नहीं करना है आपको। अगर आप हमेशा ना कहोगे तो वो आपसे झूठ बोलेगा। कभी कभार अगर बच्चे का मन है, अगर वो बोलता है कि मैं बाहर खेलने के बाद होमवर्क कर लूँगा, तो कभी कभार आपको वो करने देना चाहिए। जैसे कई बार तो बच्चे का मन होता है, जैसे हमारे लिए कुछ चीज़ें टाइम पास होती है, जैसे कई बार बच्चे को गोल गोल घूमने में भी बहुत मज़ा आता है, तो कुछ चीज़ें बच्चे को अच्छी लगती है तो वो ज़रूर से आपको करने देना चाहिए। अगर आप हमेशा ना कहते हो तो इससे बचने के लिए भी वो झूठ का सहारा लेता है।
तीसरा रीज़न होता है आपसे मोटिवेट होकर बच्चा झूठ बोलना सीखता है। जैसे कि अक्सर ऐसा होता है कि जैसे आप कहीं पे जा रहे हो, आपको कॉल आता है और कॉल पे आप झूठ बोलते हो। जैसे अक्सर हम ऐसा करते हैं कि हम रास्ते में हैं, लेकिन सामने से अगर हमें कोई पूछता है कि आप कहाँ पहुँचे, तो हम बोल देते हैं कि बस आपके घर के नीचे ही है, बस पहुँचने ही वाले हैं, और हम बहुत ही दूर होते हैं। तो बच्चा वो सुन रहा है, वो सीख रहा है और उसको ये लग रहा है कि झूठ बोलना बहुत नॉर्मल है, झूठ तो मेरे पापा भी बोलते हैं, मेरे मम्मा भी बोलते हैं, तो ये आपसे सीख कर भी बच्चा झूठ बोलना सीखते हैं। तो आपको कभी भी एटलीस्ट बच्चों के सामने झूठ नहीं बोलना चाहिए। चौथा रीज़न होता है अटेंशन सीख करने के लिए अक्सर बच्चे झूठ बोलते हैं। ये उन बच्चों में ज़्यादा होता है जहाँ पर बच्चे का कोई छोटा सिबलिंग आया है और उसकी वजह से बच्चे के ऊपर उनके पेरेंट्स का ध्यान कम है, तो वो अटेंशन ग्रैब करने के लिए, अटेंशन सीख करने के लिए भी झूठ बोलते हैं। जैसे कि अगर उनको कोई स्टार या वेरी गुड स्कूल में नहीं मिला है, लेकिन फिर भी वो कहेंगे कि मम्मा आज तो मुझे स्कूल में वेरी गुड मिला या स्टार मिला। तो अगर ऐसा बच्चे करते हैं तो आपको पहले तो उनकी किताबें चेक करनी है, अगर वेरी गुड है या स्टार है तो उनको अप्रिसिएट करें, अगर नहीं है तो बस चीज़ों को इग्नोर करें और बच्चे को बताइए कि ऐसे झूठ नहीं बोलते हैं, कोई भी सभ्य इंसान झूठ नहीं बोलता है। और आपके बड़े बच्चे के ऊपर भी थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देने की कोशिश करें तो दोबारा से ही बच्चे आपके अटेंशन के लिए झूठ नहीं बोलेंगे। सो, ये कुछ रीज़न होते हैं जिसकी वजह से अक्सर बच्चे झूठ बोलते हैं और जब हमें किसी चीज़ के पीछे का रीज़न पता होता है तो उसको हम आराम से सॉल्व कर पाएंगे। So this is all for today. I hope कि मेरी ये सारी बातें, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए ज़रूर से यूज़फुल रही होगी। अगर मेरे इस Video से आपकी कोई भी मदद हुई है, Video अगर आपके लिए यूज़फुल था तो इस Video को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही और वीडियोस के लिए। इसके अलावा और कुछ अगर आप मुझसे पूछना चाहते हो, कुछ बताना चाहते हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिख सकते हो। Thank you for watching this video. Bye bye.